Hello students, welcome to IFAS. So students, UGC NET June 2024 registration have begun from 20th of April and it will last for uh, 10th May तक चलेगा ये। और आपके सामने दो दिन की करेक्शन विंडो होगी, पर ऐसा काम करें ना जिसमें करेक्शन करना पड़े, राइट? तो myself Himanshu, your geography faculty, and let's move to the problem which you are facing. Under graduate जो स्टूडेंट्स फेस कर रहे हैं, जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं, पूरी जो फॉर्म फिलअप की प्रोसेस है वो मैंने आपके लिए वीडियो अपलोड कर दी है ऑलरेडी। फॉर्म फिलिंग प्रोसेस आप सर्च कीजिए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको मिल जाएगा, नहीं तो आपको कमेंट बॉक्स में आपकी डिस्क्रिप्शन लिंक भी मिल जाएगी। देखिए, जब अंडर ग्रेजुएट जो प्रोग्राम्स में कौन आ, पहली बात तो आ सकता है जो जिसके 75% हो, ये याद रखें 75% से ज़्यादा है वही नेट की एग्जाम दे सकता है अगर उसने चार साल का कोर्स किया है यूजी अपने अंडर ग्रेजुएशन के, ठीक है ना। I agree पे क्लिक करें और सेव एंड नेक्स्ट पे जाएं। इस पर जाएंगे तो आपको यहां पर चीजें दिखाई देगी। देखिए, अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो भी, भी आप एलिजिबल हैं। आपने अंडर ग्रेजुएट ग्रेजुएशन कर ली, उसके बाद में आप एलिजिबल हैं ही। अगर आपका मास्टर्स नहीं है और ग्रेजुएशन पूरा हो चुका है तो आप सेलेक्ट करें पास्ट, डेफिनेटली कि पास हो चुके हैं। अगर आप सेमेस्टर वाइज सिस्टम है आप लोगों के, अगर आप फाइनल सेमेस्टर में हैं तो आप अपीयरिंग सर्च करें, अपीयरिंग करें। और अगर आप वन टू थ्री फोर अगर वाला कोर्स होता है उसके फाइनल ईयर में है तो आप, आप वो भी अपीयरिंग में करें। अगर आपने एग्जाम दे दिए और रिजल्ट नहीं आए तो रिजल्ट अवेटेड वाले को भी यही ऑप्शन तय करना है, ये आप ध्यान दें। छोटी सी बात है, फिर भी कंफ्यूजन हो रहा है। और साथ ही साथ में इसके नीचे वाला जो बॉक्स है आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिखाई देगा। तो स्टूडेंट्स, यूजीसी ने ये कहा है कि अंडर ग्रेजुएशन के अंदर जो भी आपके सब्जेक्ट थे उन सभी सब्जेक्ट से किसी भी एक से आप कर सकते हो। जैसे मान लो कि जनरली बीए प्रोग्राम होता है तो उसमें तीनों सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और ज्योग्राफी, ये तीनों सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं बीए प्रोग्राम में। तो वो बच्चा पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और ज्योग्राफी तीनों से अपना किसी भी एक सब्जेक्ट से नेट का एग्जाम दे सकते हैं। वो बच्चे याद रखें असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए एलिजिबल नहीं होते, सिर्फ पीएचडी करने के लिए एलिजिबल होते हैं। ये थोड़ा सा बस ध्यान रखना है बात को। आपको ईयर ऑफ पासिंग ना, ये सारी की सारी चीजें आपको भरनी है। कौन सा एग्जामिनेशन डेट का आपने जो क्वालिफाइंग एग्जाम स्टेट है वो आपको चूज करना है। आपका जो बोर्ड है बेसिकली यूनिवर्सिटी का नाम, अगर नाम नहीं आ रहा है तो अदर चूज कर लें, कोई इश्यू नहीं है इसके अंदर। और जो मा, मा, मास्टर्स वाले बच्चे हैं वो उनको तो कोई दिक्कत आती ही नहीं है। पास कर लिया और सब्जेक्ट का नाम कर दिया, परसेंटेज तो परसेंटेज ठीक है, सीजीपीए तो सीजीपीए सेलेक्ट कर लेना। ओके, चलिए उसके बाद में एक प्रॉब्लम आ रही है कि सर मैं तो असिस्टेंट प्रोफेसर के एलिजिबल नहीं हूँ, है ना, मैं पीएचडी ओनली सेलेक्ट कर रहा हूं पर तीनों सेलेक्ट हो रहे हैं। ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है, ये बग है अपने ugc net की तरफ से कि कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर रहे हैं तो तीनों सेलेक्ट हो रहे हैं।
कोई सिर्फ जैसे मान लो असिस्टेंट प्रोफेसर तो बन चुका है, जेआरएफ अगर उसको करनी है तो वो सिर्फ जेआरएफ पे क्लिक करेगा, बट वो नहीं कर पा रहे हैं, वो तीनों क्लिक हो रहे हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर पे क्लिक कर रहे हो तब तीनों हो रहे हैं, पीएचडी ओनली पे क्लिक कर रहे हो तब तीनों हो रहे हैं, तो आप भी तीनों, बिकॉज डर लग रहा है ना बच्चों को कि भी हम लोगों ने असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए तो एलिजिबल थे ही नहीं, हम लोगों ने फिर भी सेलेक्ट कर दिया, तो ये प्रॉब्लम नहीं है, आप तीनों कर दीजिए, जब करेक्शन विंडो ओपन होगी तब देख लेंगे। ओके, तो ये कुछ प्रॉब्लम थी। और साथ ही साथ मीडियम वाला कि सर मीडियम मेरे, तो मीडियम वो चूज करना है जो आपने मास्टर्स में रखा है, या फिर जो अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम में जो आपका पूरे टाइम पे जो एक मीडियम रहा होगा ना, कौन से मीडियम में पढ़ते हो। जनरली हम लोग इंग्लिश ही करते हैं और हिंदी में पढ़ते हैं, वो नहीं, मीडियम जो सेलेक्ट किया है आपने एग्जाम अपने पढ़ाई के दौरान कि मैं कौन से मीडियम से पढ़ रहा हूँ, वो नहीं कि आप हिंदी को तो इंग्लिश में पढ़ रहे हो, वो वाला नहीं। अब इसमें फर्क नहीं पड़ेगा, वैसे कुछ दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि ओएमआर शीट में एग्जाम होने वाली है, तो आपके सामने जो पेपर आएगा उसमें दोनों हिंदी इंग्लिश आएंगी, तो ये ऑप्शन तो हटा देना चाहिए था, फालतू कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया यूजीसी ने। बट फिर भी मैं कहूंगा कि अगर आपकी हिंदी है तो हिंदी सेलेक्ट करें, इंग्लिश है तो इंग्लिश सेलेक्ट करें, पता नहीं कुछ भी हो सकता है, है ना, कुछ पता नहीं है। इंग्लिश वालों को सिर्फ इंग्लिश में पेपर दे दिया तो, तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, अभी पता नहीं है, नई नई चीजें हैं, तो आप थोड़ा सा सतर्क रहिए इस बातों पे, ठीक है ना। चलिए, और साथ ही साथ में अगर आप ugc NET की तैयारी कर रहे हैं तो आप IFAS के साथ में जुड़ सकते हैं। हमारा एक फ्री सेमिनार जो वर्कशॉप होने वाली है स्टूडेंट्स, सात मई से लेकर आपके सामने दस मई तक, ठीक है, चार दिन आपका एक वर्कशॉप रहेगा। हर दिन छह बजे शाम को हम लोग आपके साथ जुड़ेंगे। हमारा एप्लीकेशन है IFAS, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए, या फिर जो हमारी वेबसाइट है I F S online dot com, उसको आप रजिस्टर कर सकते हैं। एवरीबडी यूजेज स्मार्टफोन, तो आप स्मार्टफोन से खुद को रजिस्टर कर लीजिए। जो भी आपका सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट से आप उसको साइन अप कीजिए, ठीक है। और आपको यहाँ पर सेवन किस तरह से हम लोग करने वाले हैं, डोंट वरी अबाउट इट, हम आपको सब कुछ डिटेल बताएंगे, ठीक है ना। और जो भी सब्जेक्ट, जैसे मान लो आप ugc NET के हैं तो ugc NET भी हैं। अगर आपके कोई भाई बंधु, रिलेटिव, फैमिली, फ्रेंड्स, इनमें आपको इन सब कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, चाहे सी एस आर नेट हो, आई I T jam हो, गेट सेट, C U T P G GATE, सारी की सारी हम लोग तैयारी आपको करवाने वाले हैं। और हम आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी सिलेक्शन दे रहे हैं अगर आप इस वर्कशॉप को अटेंड करते हो तो। क्यों? क्योंकि एग्जाम की डेट देखो आउट हो चुकी है, सब कुछ फिक्स्ड है ना, एवरीथिंग इज फिक्स। तो अब जो वर्कशॉप की जो इवेंट रहेगी वो भी आपको, आप लोगों के लिए उसी तरह से डिजाइन की जा रही है कि पहले दिन आपको हम एग्जाम का इंट्रो करवाएंगे, किस तरह से सिलेबस रीडिंग करनी है, और पहले दिन ही आपको मॉक टेस्ट दे देंगे। दूसरे दिन स्ट्रेटेजी सेशन होगा, तीसरे दिन उस मॉक टेस्ट को डिस्क्राइब हम लोग करेंगे किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चौथे दिन हम आपको वहां पर जो आपने चार दिन का जो वर्कशॉप अटेंड किया है, आपको डिजिटल सर्टिफिकेट भी मिलेगा कि किस तरह से आपने जो है वर्कशॉप अटेंड किया था, और ये आपके काम आएगी आगे भी। तो बिल्कुल भी आपको है ना, इस एकदम ढीलापन नहीं रखना है, है ना, एकदम तैयार हो जाइए एग्जाम के लिए। सिर्फ 40 दिन बचे हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप रेफर करते हैं हमारी वर्कशॉप इवेंट को, 20 फ्रेंड्स अगर आते हैं आपके यहाँ पर हमारे चैनल पर रजिस्टर होते हैं हमारी वेबसाइट पर, तो आपको हम एक रिकॉर्डेड जो कोर्स है वो फ्री देंगे। अगर आप ugc net के ugc NET का मिलेगा, CSIR NET के तो CSIR NET का अवेलेबल होगा। ओके, तो ज़रूर जितना हो सके शेयर कीजिए सभी के साथ में। ifasonline.com को आप खुद पहले साइन अप कीजिए। साइन अप करेंगे तो यहाँ पर आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा और एप्लीकेशन में आपको यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा और यहाँ पर आपका नाम इस तरह से दिखाई, उसके नीचे आपको रेफर एंड अर्न होगा। ये अपने मोबाइल के लिए है, ठीक है। तो रेफर एंड अर्न में जाएंगे ना, आपको आपका कोड मिलेगा, उस कोड से आपको अपने फ्रेंड्स को साइन अप करवाना है, ठीक है। और जो वेबसाइट है यहाँ पर रेफर एंड अर्न दिख रहा है आपको, यहाँ पर है रेफर एंड अर्न, इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर आपका कोड आ जाएगा। तो जब आपका, आपका जो फ्रेंड है जब वो साइन अप करेगा तो उनको बोली कि आपका अपना रेफर कोड यहाँ पर वो ज़रूर टाइप करे, तभी आप पता चलेगी इस रेफर कोड से कितने रजिस्ट्रेशन हुए। ओके, चलिए तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको किसी भी तरह की जानकारी और चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन रख लेना है, जिससे कि सबसे पहले जो इस तरह की रिला-, जो रेलेवेंट और रिलायबल जो जानकारी है वो आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you so much and see you in the next one. और पेपर 2 की जो क्लासेस हैं वो शाम को 6 बजे होती हैं हमारी ज्योग्राफी की, आपको उसमें भी सभी को ज़रूर आना है ugc NET geography के लिए। Thank you so much again.